हेलो स्टूडेंट्स, साथ हैं तो जीतते आए हैं और आगे भी जीतते ही रहेंगे। तो इसी जीत की आस के साथ हम आज फिर एक नए वीडियो को लेकर आए हैं। कोशिश कर रहे हैं कि जीतें और बहुत अच्छे से जीतें। तो इसी आस को बनाए रखिएगा अपने अंदर, तभी हम अच्छे अच्छे से सारे काम करते जाएंगे। तो इसी श्रृंखला में जो आज का वीडियो हम लेकर आए हैं वो है हमारी class class ninth Hindi course B की बुक स्पर्श भाग एक का है पाठ दस, Ek Phool Ki Chah. ये एक कविता है, सियाराम शरण गुप्त जी द्वारा लिखी ये कविता। इस कविता में एक बाप अपनी बेटी के लिए, मरती हुई बेटी के लिए किस तरीके से उसकी तमन्ना को पूरा करने के लिए एक माता के चरणों का फूल लेने के लिए तड़पता है और जाता है, लेकिन अपनी मरती हुई बेटी को आखिरी वक्त में भी नहीं देख पाता और ना ही उसे वो फूल दे पाता है। तो ये काफ़ी लंबी कविता थी। इस पूरी कविता में हमने एक कहानी को पढ़ा है। बहुत ही अच्छी कविता थी, पहले पढ़ चुके हैं। तो आज जो हम करेंगे, इस कविता को पढ़ेंगे, इसके सार को समझेंगे और कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। लेकिन एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जब भी इस तरीके से कोई भी कविता आती है तो उसकी लाइन बाय लाइन जो हमने व्याख्याएं कराई हैं उन्हें आप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अगर उसमें कहीं से भी ज़रा सा भी आपसे भूल चूक हो जाती है, कोई एक लाइन आपसे मिस हो जाती है, कुछ हो जाता है, तो आप पूरी कविता को ठीक से समझ नहीं पाएंगे। तो जो हमने पहले इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन कराए हैं उन्हें ज़रूर पढ़ लीजिएगा एक बार, क्योंकि डिटेल एक्सप्लेनेशन और ncert सॉल्यूशंस दोनों हम पहले कर चुका कर चुके हैं। तो आज जो हम कर रहे हैं वो है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी रिवीजन को हम रिवीजन यहाँ पर हो रहा है तो हम फटाफट यहाँ पर चीज़ों को समझेंगे, लेकिन एक तरीके से सही से समझने का काम पहले वीडियोज़ में हम करा चुके हैं, तो उन्हें ज़रूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम कविता को पढ़ना शुरू करते हैं और फिर इसके सार को समझेंगे। तो कविता क्या है? उद्वेलित कर अश्रु राशियां हृदय चिंताएं धधका कर, महा महामारी प्रचंड हो, फैल रही थी इधर उधर, छीड़ कंठ मृत वत्सनाओं का करुण रुंदन दुर्दांत नितांत, भरे हुए था निज कृश रख में हाहाकार अपार अशांत। तो यहाँ पर क्या दिया है कि चारों तरफ महामारियां फैली थी, किस तरीके से माताएं बिलख रही थी, रो रही थी, उन सब चीज़ों के बारे में समझाया है। फिर है, बहुत रोकता था सुखिया को ना जाने खेलने को बाहर, नहीं खेलता रुकता उसका, नहीं ठहरती वह पल भर, मेरा हृदय कांप उठता था बाहर गई निहार उसे, यही मानता था कि बचा लूं किसी भांति इस बार उसे। तो क्या हुआ, चारों तरफ महामारी फैली हुई थी, तो अपनी बेटी सुखिया को बाहर जाने से रोकता था कि बाहर नहीं जाओ। क्यों? क्योंकि बाहर महामारी फैली, बहुत रोकता था, लेकिन वो पल भर के लिए भी नहीं रुकती थी। और जब वो बाहर जाती थी ये तो हृदय उसका कांप उठता था कि किसी तरह मैं इस बार उसको बचा लूं।
भीतर जो डर रहा छिपाए, हाथ वही बाहर आया। एक दिवस सुखिया के तनु को ताप तप्त मैंने पाया। ज्वर में विहल हो बोली वह, क्या जानूं किस डर से डर, मुझको देवी का, देवी के प्रसाद का एक फूल ही दो लाकर। तो यहाँ पर क्या बोलते हैं कि जो मेरे अंदर डर था वो बाहर आ गया। डर था ना कि महामारी मेरे बेटी को ना लग जाए, तो वो डर बाहर आ गया। और एक दिन मैंने सुखिया के शरीर को बुखार में तपते हुए पाया। ना जाने वो किस डर से डरी हुई थी कि उसने देवी के चरणों के एक फूल को प्रसाद के रूप में पाने की इच्छा मेरे सामने व्यक्त करी कि उसे एक फूल चाहिए, वो भी देवी के चरणों में चढ़ा हुआ। क्रमशः कंठ क्षीण हो गया। ये कहते कहते उसका जो गला था वो रुक गया। शिथिल हुए अव्यय सारे, बैठा था नव नव उपाय की चिंता में मैं मन माने। जान सका ना प्रभात सजग से हुई अस, अलस कब दोपहरी, स्वर्ण घनों में कब रवि डूबा, कब आई संध्या गहरी। तो ये कहते कहते प्रसाद का फूल मांगते मांगते उसका स्वर जो है वो छीन हो गया और वह बेसुध हो गई। कोई भी शिथिल मतलब वो बिल्कुल पूरी तरीके से बेसुध हो गई, उसको कोई भी कोई चीज का ज्ञान नहीं रहा। कब सुबह हुई, कब दोपहर आई, कब शाम हुई, कब रात हुई, सूरज डूब गया, मुझे कुछ भी पता नहीं चला। मैं उसी के सिरहाने तरह तरह के जतन करता रहा उसको ठीक करने के। सभी ओर दिखलाई दी बस अंधकार की ही छाया, छोटी सी बच्ची को ग्रसने कितना बड़ा तिमिर आया। ऊपर विस्तर महाकाश, विस्तृत महाकाश में जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि चारों तरफ अंधकार था, क्योंकि उसको कोई उपाय नहीं सूझ रहा था, उसके पिता को कोई उपाय नहीं सूझ रहा था कि किस तरीके से वो अपनी बेटी को सही कर सके। हर हर चीजें, और इतना बड़ा अंधे अंधकार उसको ग्रसने आया, मतलब इतनी बड़ी महामारी उसकी बेटी को लग गई थी। चारों उसका उसका शरीर भी एकदम अंगारों की तरह तप रहा था और उसकी आंखें भी झुलस रही थी। चारों तरफ मतलब एक तरीके से चारों तरफ निराशा छाई हुई थी। देख रहा था जो सुस्थिर हो नहीं बैठती थी क्षण भर, हाय वही चुपचाप पड़ी थी अटल शांति सी धारण कर। सुनना वही चाहता था मैं उसे स्वयं ही उकसा कर, मुझको देवी के प्रसाद का एक ही एक ही दो लाकर, एक फूल ही दो लाकर। तो अब यहाँ पर क्या है, वो उसी के सामने बैठा हुआ है, बार बार हर जतन कर रहा है, उकसा रहा है कि बस उसको वो उठ जाए, वो उठ जाए, हर प्रयास वो कर रहा है, लेकिन वो उठ नहीं रही है। बाद में उसे उकसाता भी है कि वो, तो फिर वही वो बोलती है कि एक फूल मुझे देवी के प्रसाद का लाकर दो।
फिर ऊंचे शैल शिखर के ऊपर मंदिर था विस्तृण विशाल, स्वर्ण कलश सरसृज विहरती थी पाकर समुदित रवि कर जाल। दीप धूप से आमोदित था मंदिर का आंगन सारा, गूंज रही थी भीतर बाहर मुर्कित उत्सव की धारा। तो अब जो मंदिर, जिस मंदिर में देवी के चरणों का फूल लेने जाना था, उस मंदिर की कितनी आभा सुंदर थी, सब कुछ था, उस चीज का विस्तार से वो वर्णन कर रहे हैं। अब क्या है, भक्त वृंद मृद मधुर कंठ से गाते थे सा भक्ति मुद्रमय, पतित तारिणी पाप हारिणी माता तेरी जय जय जय, ए पतित तारिणी तेरी जय जय जय। मेरे मुख से भी निकला बिना बड़े ही में, बड़े ही मैं आगे को जाने किस बल से, किस बल से ठिकला। तो अब क्या बोल रहे हैं, अंदर जो है उनकी जय जयकार चल रही थी, माता की जय जयकार सभी गा रहे थे, तो मैं भी उसी जोश में गाने लगा और पता नहीं किस आवेग में आकर मेरे पैर आगे की तरफ बढ़ गए और मैं मंदिर के अंदर प्रवेश कर गया। मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को अर्पित करके दिया पुजारी ने प्रसाद में, जब आगे को अंजलि भर के भूल गया उसका लेना झट, परम लाभ सा पाकर मैं सोचा बेटी को माँ के ये पुष्प पुण्य पुष्प दूं जाकर मैं। तो अब क्या हुआ, जो उनके हाथ में फूल था वो सब पुजारी ने लिया, वहां पूजा किया और वापस प्रसाद में एक फूल वगैरह सब ला कर दिया और जाकर उन्होंने सोचने लगा कि अब ये सब जाकर मैं अपनी बेटी को दूंगा। सिंहपौर तक भी आंगन से नहीं पहुंचने मैं पाया, सहसा यह सुन पड़ा कि कैसे यह अछूत भीतर आया। पकड़ो देखो भाग न जावे बना धूर्त है यह कैसा, साफ स्वच्छ परिधान किए है भले मानुषों के जैसा। तो अब वो मंदिर के द्वार से अंदर से बाहर भी नहीं आ पाया था कि इतने में किसी की आवाज आई, देखो ये व्यक्ति कौन है जो आप क्या कहते हैं अछूत व्यक्ति है, ये मंदिर के अंदर कैसे आया, इसको पकड़ो, इसने साफ स्वच्छ वस्त्र पहनकर ये कैसे अच्छे व्यक्तियों की तरह अंदर को आ गया है, इसको पकड़ो। पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कलुषित कर दी मंदिर की चिरकालिक सुचिता सारी। ए क्या मेरा कलुष कल, कलुष बड़ा है देवी की गरिमा से भी, किसी बात में मैं हूं मैं आगे माता की महिमा के भी। तो सब बोलते हैं कि मंदिर में कैसे घुस आया, इसको पकड़ो मारो। तो वह मैं मन में ये सोच रहा था क्या माता की प्रतिभा से भी मेरा कलुष बढ़ा, यानी कि मैं एक अछूत हूँ, ये माता की महिमा से कहीं ज्यादा है। और सभी जो है ना, मैं महिमा के आगे कुछ भी नहीं हूँ, मतलब मेरा इतना ज़्यादा मैं अछूत हूँ, मेरी इतनी जाति इतनी नीची है कि महिमा माँ की जो महिमा, माँ का जो प्रताप है उससे भी बढ़कर मैं निकला, क्योंकि मेरे अछूत होने से माँ का मंदिर जो है वो कलुष हो रहा है।
माँ के भक्त हुए तुम कैसे करके यह विचार खोटा, माँ के सम्मुख ही माँ का तुम गौरव करते हो छोटा। कुछ ना सुना भक्तों ने झट से मुझे घेर कर पकड़ लिया, मार मार कर मुक्के घूसे धम से नीचे गिरा दिया। तो अब सब उसको तरह तरह की बात कहने लगे कि माँ के मंदिर में ही तुमने माँ के मंदिर को आकर जो है इतना अपवित्र किया। किसी ने भी मेरी बात नहीं सुनी और मुझे बहुत ही अधिक मारने और पीटने लगे वे सभी। मेरे हाथों से प्रसाद भी बिखर गया हाय, सबका सब। हाय अभागी बेटी तुझ तक कैसे पहुंच सके यह अब। न्यायालय ले गए मुझे वे, सात दिवस का दंड विधान मुझको हुआ, हुआ था मुझसे देवी का महा महान अपमान। तो अब क्या था, जब उसको मारने लगे तो वो गिर गया। गिरने के कारण क्या, उसके हाथ में जो देवी का प्रसाद था, प्रसाद का मतलब जो फूल था, वो भी गिर गया। अब मैं बेटी को क्या दूंगा, मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं बचा। अब मुझे पकड़कर कहाँ ले गए, न्यायालय, और वहां पर मुझे दंड दिया कि सात दिन का कारावास, यानी कि सात दिन की जेल हो गई। अब मैं बेटी को ये सब कैसे दूं, क्योंकि मुझसे तो बहुत बड़ा ही अपराध हुआ था, बहुत महान अपराध हुआ था, देवी का अपमान हुआ था मेरे से। मैंने स्वीकृत किया दंड, वह शीश झुकाकर चुप ही रहे। उस असीम अभियोग दोष का क्या उत्तर देता क्या कहे। सात रोज ही रहा जेल में या कि कहा कि वहां सदियां बीती, अविश्रांत बरसा करके भी आंखें तनिक नहीं रीती। तो अब क्या हुआ कि वहां पर मैं चुप रहा, जब मुझे सात दिन का जब कारावास दिया गया तो मैं वहां चुप रहा, मैं कुछ नहीं बोला, मैं वहां क्या बोलता मुझे कुछ समझ में नहीं आया, मैं चुप ही मैंने अपना दंड स्वीकार कर लिया। मैं सात दिन उस जेल के अंदर रहा, जैसा लगता मेरी सदियां बीत गई वहां पर, बिना रुके मेरी आंखें वहां पर हमेशा बहती रही, बहती रही, यानी कि मैं हमेशा रोता ही रहा। दंड भोग कर जब मैं छूटा, पैर ना उठते थे घर को, पीछे ठेल रहा था कोई भय जर्जर तनु पंजर को। पहले की सी लेने मुझको नहीं दौड़कर आई वह, उलझी हुई खेल में ही हाँ अब की दीना दिखाई वह। तो अब क्या, जब मैं जेल से छूटा तो मेरे पैर मेरे घर की तरफ नहीं बढ़ रहे थे, जैसे लग रहा था मुझे कोई पीछे की तरफ ढकेल रहा है, मेरी जर्जर काया को कोई पीछे की तरफ ढकेल रहा था। मैं जब घर पहुंचा तो वो मुझे पहले की जैसे दौड़ी दौड़ी लेने नहीं आई, जैसे पहले मैं पहुंचता था और वो दौड़े दौड़े मुझे लेने आती थी, अब की वो बाहर नहीं आई। शायद वो खेलों में बहुत उलझी होगी और मुझे वो दिखाई नहीं दी है, ये वो सोच रहा था। उसे देखने मरघट को ही गया दौड़ता हुआ वहां, मेरे परिचित बंधु प्रथम ही फूंक चुके थे उसे जहां। बुझी पड़ी थी चिता वहां पर, छाती धधक उठी मेरी, हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की सी थी ढेर थी मेरी ढेरी।
तो क्या यहाँ पर बोले कि जब वो नहीं आई तो मैं मरघट को गया, यानी कि शमशान की तरफ गया, देखा तो वहां पर मेरी, मेरे परिजन मेरी बच्ची की चिता को फूंक चुके थे। अब वहां पर मेरी बच्ची जो है राख की ढेर में तब्दील हो चुकी थी, मतलब वो राख जल चुकी थी वो चिता। अंतिम बार गोद में बेटी तुझको ले ना सका मैं हाँ, एक फूल माँ का प्रसाद भी तुझको दे ना सका मैं हाँ। तो क्या बोल रहे हैं कि अंतिम बार, यानी कि जब तुम मरणासन अवस्था में थी, मर को भी प्राप्त हो गई, मैं आखिरी बार भी तुम्हें गोद ना ले सका, मैं तुमको तुम्हारी आखिरी इच्छा थी देवी का फूल, मैं वो भी तुमको नहीं दे सका। तो यहाँ पर सिया राम शरण गुप्त जी की ये कविता खत्म हुई कि किस तरीके से एक बाप की व्यथा इस पूरी कविता में हमने देखनी, देखने को मिली। अब इस कविता के सार को हम समझते हैं। तो क्या है, प्रस्तुत पाठ गुप्त जी की कविता Ek Phool Ki Chah एक छोटा सा भाग है, यानी कि इनकी कविता बहुत, उसका एक छोटा सा भाग ही हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। यह पूरी कविता छुआछूत की समस्या पर केंद्रित है। कवि कहता है कि एक बड़े स्तर पर फैलने वाली बीमारी बहुत भयानक रूप से फैली हुई है। जो एक महामारी फैली हुई थी बहुत बुरी तरीके से, उस महामारी ने लोगों के मन में भयानक डर बैठा दिया था। इस कविता का मुख्य पात्र अपनी बेटी जिसका नाम सुखिया था, उसको बार-बार बाहर जाने से रोकता था, लेकिन सुखिया उसकी एक न मानती थी। खेलने के लिए के लिए बाहर चली जाती थी। जब भी वह अपनी बेटी को बाहर जाते हुए देखता था तो उसका हृदय डर के मारे कांप उठता था कि मतलब बाहर, भाई बाहर महामारी फैली है तो बाहर जाने को मना करता था कि नहीं जाओ नहीं जाओ। और जब वो बाहर जाती थी तो उसका हृदय बुरी तरह डर जाता था कि कहीं इसको भी वो महामारी की चपेट में ना, ना लग जाए, महामारी उसको भी ना लग जाए। वह यही सोचता रहता था कि किसी तरह उसकी बेटी उस महामारी के प्रकोप से बच जाए। एक दिन सुखिया के पिता ने पाया कि सुखिया का शरीर बुखार से तप रहा है। उस बच्ची ने अपने पिता से कहा कि वह तो बस देवी माँ के प्रसाद का एक फूल चाहती है ताकि वह ठीक हो जाए। सुखिया के शरीर का अंग अंग कमजोर हो चुका था। सुखिया का पिता सुखिया की चिंता में इतना डूबा रहता कि उसे किसी बात का होश ही नहीं रहा। तो अब जो डर था वो बाहर आया और एक दिन सुखिया के पिता ने सुखिया को बुखार में तपता हुआ पाया। अब उसकी बेटी ने सिर्फ एक चाह करी कि उसे देवी का फूल लाकर दे दो, वो ठीक हो जाएगा। अब वो इतना बेसुध हो चुकी थी, एकदम कमजोर हो चुकी थी उस बुखार से, और उसकी तीमारदारी में पिता को भी अब कुछ कुछ भी होश नहीं रहा था, किसी भी चीज़ का होश उसको नहीं था, दिन रात सुबह शाम किसी चीज़ का।
जो बच्ची कभी भी एक जगह शांति से नहीं बैठती थी, वही आज इस तरह ना टूटने वाली शांति धारण किए चुपचाप पड़ी हुई थी। कवि मंदिर का वर्णन करता हुआ कहता है कि पहाड़ की चोटी के ऊपर एक विशाल मंदिर था। उसके विशाल आंगन में कमल के फूल सूर्य की किरणों में इस तरह शोभा दे रहे थे जिस तरह सूर्य की किरणों में सोने के घड़े चमकते हैं। मंदिर का पूरा आंगन धूप और दीपकों की खुशबू से महक रहा था। मंदिर के अंदर और बाहर माहौल ऐसा लग रहा था जैसे वहां कोई उत्सव हो। जब सुखिया का पिता मंदिर गया तो वहां मंदिर में भक्तों के झुंड मधुर आवाज में एक सुर में भक्ति के साथ देवी माँ का आराधना कर रहे थे। अब क्या है, उन्होंने क्या बताया कि मंदिर की चोटी पे एक मंदिर है, वहां पर पूजा अर्चना चल रही थी, बहुत ही सुंदर प्रांगण था, सभी कुछ था। और जब पिता वहां पहुंचा तो आरती चल रही थी, सभी माँ की जय जयकार कर रहे थे और उसी माँ की आराधना में वो भी लग गया था। सुखिया के पिता के मुंह से भी देवी माँ की स्तुति निकल गई, यानी कि वो भी उनकी स्तुति जैसे सब कर रहे थे वैसे करने लगे। पुजारी ने सुखिया के पिता के हाथों में दीप और फूल लिए और देवी की प्रतिमा में अर्पित कर दिए। उसके हाथ में दीप फूल थे सुखिया के पिता में, तो पुजारी ने वो ले लिए और ले जाके माता के चरणों में अर्पित कर दिए। फिर जब पुजारी ने उसे दोनों हाथों से प्रसाद भर कर दिया तो एक पल को वह ठिठक सा गया, क्योंकि सुखिया का पिता छोटी जाति का था और छोटी जाति के लोगों को मंदिर में आने नहीं दिया जाता था। ले लिया और पुजारी जी ने उसे वापस जो है फूल प्रसाद के रूप में दिया। जब दिया तो वो डर गया कि अरे ये क्या हो गया, क्योंकि वो बेस बिल्कुल उसको होश नहीं था, वो अंदर चला आया था, अपनी बेटी की धुन में था। क्यों? क्योंकि वो भाई नीच जाति का था, छोटी जाति का था और ऐसे लोगों को मंदिर में आने का की मनाही थी, उनका प्रवेश वर्जित था वहां पर। सुखिया के पिता अपनी कल्पना में ही अपनी बेटी को देवी माँ का प्रसाद दे रहा था। वो अब सोचने लगा कि ये अब ये फूल ले जाकर मैं अपनी बेटी को दूंगा। सुखिया का पिता प्रसाद लेकर मंदिर के द्वार तक भी नहीं पहुंच पाया था कि अचानक किसी ने पीछे से आवाज लगाई, अरे ये अछूत मंदिर के भीतर कैसे आया, इसे पकड़ो कहीं यह भाग ना जाए। वे कह रहे थे कि सुखिया के पिता ने मंदिर में घुसकर बड़ा भारी अनर्थ कर दिया है और लंबे समय से बनी मंदिर की पवित्रता को अशुद्ध कर दिया है। तो अब वो अपनी कल्पना में अपनी बेटी को सोच रहा था, जल्दी जल्दी घर जाऊं, अपनी बेटी को ये प्रसाद दूं तो हो सकता है वो ठीक हो जाए। उसके मन में भी ये आस थी, बेटी भी खुश हो जाएगी। लिए वो चले रहा था कि अभी वो मंदिर के आंगन तक ही पहुंचा था कि किसी ने बोल दिया कि देखो ये व्यक्ति जो है ये अछूत कैसे इसको ये अंदर मंदिर के अंदर आ गया, पकड़ो इसको कहीं ये भाग ना जाए। इतने दिनों से जो मंदिर की पवित्रता थी वो सुखिया के पिता ने नष्ट कर दी थी।
इस पर सुखिया के पिता ने कहा कि जब माता ने ही सभी मनुष्यों को बनाया है तो उसके मंदिर में आने से मंदिर अशुद्ध कैसे हो जाता है? यदि वे लोग उसकी अशुद्धता को माता की महिमा से भी ऊंचा मानते हैं तो वे माता के ही सामने माता को नीचा दिखा रहे हैं। लेकिन उसकी बातों पर का किसी पर कोई असर नहीं हुआ। तो जब सब उसे अछूत कह रहे थे कि मंदिर को अपवित्र कर दिया, तो सुखिया का पिता कहता है कि हम सभी मनुष्यों को माता ने ही बनाया है, जब हम सभी को बराबर बनाया है तो मेरे अंदर आने से माता के मंदिर में अछूत अछूत कैसे हो जाएगा, कैसे अपवित्र हो जाएगा? और अगर आप ऐसा कहते हो तो माता के सामने ही माता की महिमा को तुच्छ कर रहे हो, उनको अछूत बना रहे हो, क्योंकि भाई क्रिएशन उनका गलत तो नहीं हो सकता, माता का क्रिएशन गलत तो नहीं हो सकता। तो जब उन्होंने मुझे क्रिएट किया है तो आप उन्हीं की एक तरीके से अवहेलना कर रहे हो, उनकी आप उनकी इज्जत नहीं कर रहे हैं, ये चीज़ उनका कहना था। लोगों ने उसे घेर लिया और उस पर घूंसों और लातों की बरसात करके उसे नीचे गिरा दिया। लोग उसे न्यायालय ले गए। वहां उसे सात दिन जेल की सजा सुनाई गई। जेल में वे सात दिन सुखिया के पिता को ऐसे लगे जैसे कई सदियां बीत गई हैं। उसकी आंखें बिना रुके बरसने के बाद भी बिल्कुल नहीं सूखी। जब सुखिया का पिता जेल से छूटा तो उसके पैर उसके घर की ओर नहीं उठ रहे थे। खूब मतलब उसने कहने का कोई नहीं माना, सबने उसको मारा पीटा, उसके हाथ में जो देवी का प्रसाद था वो भी गिर गया। वो सोचा कि कैसे मैं अपनी बेटी को दूंगा। वहां से सब उसे पकड़कर न्यायालय ले गए, यानी कि जो है कोर्ट लेकर गए उस समय जहां पर होता था सजा वगैरह, वहां लेकर गए। वहां उसे सात दिन की सजा जेल सुनाई गई कि सात दिन उसे जेल में रहना है। उसने जेल में वहाँ रहा और वो सात दिन उसको सात सदियों की तरह लगे, मतलब उसको सदियां भी लगी, बहुत टाइम बीत गया, उसको कट ही नहीं रहा था वो समय। और जब तक वो रहा वो रोता ही रहा, रोता ही रहा। और जब जेल से छूटा तो अब उसके कदम जो हैं घर की तरफ नहीं बढ़ रहे थे। उसका ना बढ़ने का कारण था उसके मन में डर था अपनी बेटी को लेकर। सुखिया के पिता को घर पहुंचने पर जब सुखिया कहीं नहीं मिली तब उसे सुखिया की मौत का पता चला। वह अपनी बच्ची को देखने के लिए सीधा दौड़ता हुआ शमशान पहुंचा, जहां उसके रिश्तेदारों ने पहले ही उसकी बच्ची का अंतिम संस्कार कर दिया था। अपनी बेटी की बुझी हुई चिता देखकर उसका कलेजा जल उठा। उसकी सुंदर फूल सी कोमल बच्ची अब राख के ढेर में बदल चुकी थी। अब सुखिया का पिता जब घर पहुंचता है तो अब डर तो उसके मन में पहले ही था, सुखिया उसे चारों तरफ नहीं दिखी तो उसे उसकी मौत का पता चलता है। वो तुरंत दौड़ता दौड़ता जो है शमशान की तरफ जाता है कि एक बार अपनी बच्ची को देख ले, लेकिन जब तक वो पहुंचता है उसके रिश्तेदार उसकी बच्ची को जला चुके होते हैं, उसकी चिता जल चुकी होती है। अब वो सोचता हाय इतनी सुंदर कोमल फूल सी बच्ची जो है वो राख के ढेर में बदल चुकी थी। अब इस पाठ के हम कुछ प्रश्न उत्तरों को देखते हैं।
तो प्रश्न एक है, महामारी अपना प्रचंड रूप किस प्रकार दिखा रही थी? तो किस तरीके से वो बस्ती में फैली हुई थी, आपको उसका वर्णन करना। जैसे कविता में दिया हुआ है उसी तरीके को आप उसको सरल हिंदी में, कविता के रूप में ही नहीं यहाँ पर लिखेंगे, उसे सरल हिंदी में तब्दील करके लिखेंगे। तो क्या है, बस्ती में महामारी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही थी। जी यहाँ कई बच्चे इसका शिकार हो चुके थे। जिन माताओं के बच्चे अभी इसका शिकार हुए थे उनका रो रो कर बुरा हाल था। उसके गले से क्षीण आवाज निकल रही थी। वह क्षीण आवाज में हाहाकार मचाता उनका अपार दुख था। महामारी के इस प्रचंड रूप में चारों ओर करुण क्रंदन सुनाई दे रहा था। मतलब बहुत सारे बच्चों को ये महामारी जो है निगल चुकी थी और जिनके बच्चे अभी ख़त्म हुए थे वो माताएं रो रो के उन जो है उनकी आवाज़ें हर समय कानों में गूंजती रहती थी, सुनाई देती रहती थी। तो हर समय एक करुण क्रंदन यानी कि एक दर्द भरा रोना चारों तरफ सुनाई देता रहता था। प्रश्न संख्या दो है, पिता सुखिया को कहाँ जाने से रोकता था और क्यों? पिता कहाँ जाने से रोकता था और क्यों? पिता सुखिया को बाहर जाकर खेलने से मना करता था क्योंकि उसकी बस्ती में महामारी अपने प्रचंड रूप में हाहाकार मचा रही थी। इस महामारी की चपेट में कई बच्चे आ चुके थे। सुखिया अपनी बच्ची से बहुत प्यार करता था। उसे डर था कि कहीं सुखिया महामारी की चपेट में ना आ जाए। तो सुखिया कहाँ, सुखिया के पिता उसको कहाँ बाहर खेलने जाने से रोकते थे क्योंकि चारों तरफ महामारी फैली थी, तो उसे लगता था कि मेरी बेटी को कहीं ना लग जाए। और सुखिया अपने उसका पिता जो है ना सुखिया को बहुत प्यार करता था, तो हमेशा यही रोकता था कि तुम बेटा बाहर नहीं जाओ, और ये डर था उसको, इसलिए वो बाहर जाने से उसे खेलने से रोकता था। प्रश्न संख्या तीन है, सुखिया ने अपने पिता से देवी के प्रसाद का फूल क्यों मांगा था? क्यों वो देवी के प्रसाद का फूल उससे मांगा था उसने? क्योंकि उसे एक उम्मीद थी कि वो देवी माँ के फूल को पाकर जल्दी से अच्छी हो जाएगी, इसीलिए वो मांग रही थी। सुखिया महामारी की चपेट में आ चुकी थी। महामारी के कारण उसकी आवाज कमजोर हो गई और शरीर के अंग शिथिल पड़ गए थे। उसे लग, उसे लग गया होगा कि उसकी मृत्यु निकट है। उसे आशा रही होगी कि वह शायद देवी के प्रसाद से ठीक हो जाए। बीमारी की दशा में वह स्वयं, स्वयं तो जा न, जा नहीं सकती थी, इसलिए उसने देवी का प्रसाद का फूल मांगा था। क्योंकि उसे लग गया था कि ये महामारी, अब भाई वो भी समझदार थी, वो भी देख रही थी चारों तरफ की किस तरीके से महामारी फैली है, तो इसलिए उसको लगा कि शायद अब मैं नहीं बचूंगी। तो उसने सोचा कि अगर वो प्रसाद का, देवी माँ का प्रसाद मिल जाए तो मैं कुछ ठीक हो जाऊंगी। और मैं उसी उम्मीद के साथ उसने बोला कि अब वो तो चल के देवी माँ तक नहीं जा सकती थी, उसने अपने पिता से बोला कि वो देवी माँ का फूल लाकर उसको दे दे।
प्रश्न संख्या चार है, मंदिर की भव्यता और सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो एक पैराग्राफ में पूरे मंदिर की सुंदरता के बारे में बताया गया ना, एक पूरा एक पूरा छंद है हमारे सामने कविता का जिसमें मंदिर की सुंदरता, तो उसी को जब हमने ट्रांसलेट किया है तो उसी छंद को आप यहाँ पर लिखोगे, मतलब छंद का जो सरल रूपांतरण हमने हिंदी में किया है उसे आप यहाँ पे लिखना। तो कैसे दिया है, देवी का विशाल मंदिर ऊंचे पर्वत की चोटी पर स्थित था। यह मंदिर बहुत बड़ा था। मंदिर की चोटी पर सुंदर सुनहरा कलश था जो सूर्य की किरणें पड़ने से कमल की तरह खिल उठता था। वहां का वातावरण धूप दीप के कारण सुगंधित था। अंदर भक्तगण मधुर स्वर में देवी का गुणगान कर रहे थे। तो यानी कि अंदर क्या चल रहा था, आरती चल रही थी या उनका स्तुति वर्णन चल रहा था, सभी जो है वहां पर देवी की आराधना कर रहे थे। तो इस तरीके से पूरी मंदिर की व्याख्या कर देंगे। तो ये जो हमारा फुल चैप्टर रिवीजन था वो हमने यहाँ पर कंप्लीट किया, कविता बताई, सार बताया, साथ ही कुछ प्रश्न उत्तर भी देखे। लेकिन इस चैप्टर के जितने भी डिटेल एक्सप्लेनेशन हैं हम पहले भी करा चुके हैं, ncert सोल्यूशन भी अवेलेबल है, उसे करिएगा, ये रिवीजन करिएगा। तो आप इस तरीके से अगर करते जाएंगे तो कई बार आपका जब चैप्टर रिवाइज हो जाएगा तो बहुत अच्छे से आपको चैप्टर समझ में भी आ जाएगा। ये वन शॉट रिवीजन सिर्फ हिंदी में ही हम आपके लिए लेकर नहीं आए हैं, ये हमारे चैनल पर सभी सब्जेक्ट में अवेलेबल है। तो जो आपके सब्जेक्ट्स हैं, आप कोई जिस भी सब्जेक्ट का एग्जाम हो, आप यहाँ पर उनके रिवीजन को देख सकते हैं। कैसे देखेंगे तो उसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल Magnet Brains डॉट कॉम पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ पर वन शॉट रिवीजन देखेंगे, आप इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें वन शॉट रिवीजन अवेलेबल है। तो अब हम क्या करेंगे, आपकी है class 9th, तो हम 9th पे क्लिक करेंगे। 9th क्लिक करते ही आपके सामने 9th की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी जिन सब्जेक्ट्स में आपके सामने वन शॉट रिवीजन या फुल चैप्टर रिवीजन अवेलेबल है। तो जिस भी चैप्टर, जिस भी सब्जेक्ट में आपका एग्ज़ाम या टेस्ट होने वाला है, आप वो सब्जेक्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने सारे चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो जो चैप्टर आपके आ रहे हैं उन्हें क्लिक करिए, उनके वीडियो देखिए और अपना रिवीजन कंप्लीट करिए, अच्छे से एग्जाम दीजिए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.